नमस्कार दोस्तों गुड़ मॉर्निंग टॉल आफ यू आज सभी को पता है कि एनसेल एसिस्टन का मेडिकल अगले तीन दिन में होने वाला है 1921 डिसेंबर तो उसके लिए आप सभी प्रिपेर होगे उसमें कोई बड़ी बात नहीं है मितलब कोई उसके लिए इतना हमें पर इसेल में उनको मेल आया है उसमेल में वह एटेच किया गया है लेकिन में मुंबई रिजन से बिलॉंग करता महारास्टा से मुझे तो इस रिड़ेट कोई मेल नहीं आया है और कोई सेंटर भी अलोगेट नहीं हो आता मतलब जो हमारे यहां पर विवर सुधीप चक्रवरत कि उन्होंने वह मेल मुझे फॉरल किया है सो थैंक्स वुदी फॉर शेरिंग इस पीडियाफ वित मी एन मैं एक सोच रहा था कि यार वह फॉर्म जो हता जी सेंटेन फॉर्म में इससे सुना है कि आपको वहाँ पर जाने के बाद वह मिलता है वहाँ पर फिल अप करना होते इसलिए मैंने वीडियो बना है क्योंकि वह कैसा फिल करना है कैसा नहीं करना है वह भी मैं आपको बताऊंगा और अगले दो दिन में अंदर अंदर आपको वह दो सेट में बनाना इसके लिए मैं आपको दो सेट में बता रहा है कि दो सेट में आपको डॉक्मेंट्स लाने कहीं पर मेंशन कर किया गया कि सिर्फ एक ही सेट में लाना है तो प्लीज आप दो सेट में डॉकुमेंट्स लेके जाएगा जो कुछ भी डॉकुमेंट्स उनिने मांगे उसके बारे में शायद में बाग को लास्ट में बता दूंगा तो जी सेवर्टीन फॉर्म भी आपको प कंप्लेट किया चैनल और गुरूप का बनाया सो निचे डिस्कुर्प्शन बाक्स में आपको में लिंक दे दूंगा प्लीज आप गुरूप भी जोइन कर लेगा गुरूप में इसलिए बना है क्योंकि आप वहाँ पे कुछ इसूद होगी तो आप मुझे डायरेक्ली बत करना है कैसा ने फिलब करना जो कुछ भी ऐसे डाउट से वहाँ पे तो वह मैं आपको बताऊंगा और आप प्रिंट निकाल के रखिएगा उसके बाद प्रिशेर करने के बाद और उसके बाद फॉर्म पे लब शुरू करना करना शुरू किजएगा और इसके पर एक और व 14 डिसंबर को मुझे एक कॉल आया MDA इंडिया सेंटर से और उन्हों ने कहा कि सर आपका मेडिकल जो अपाइंडमेंट है वो MDA इंडिया सेंटर मुंबई को है तो उसके रिगार्डिंग आपको मेल आज आएगा सो आज सभी सुबह मैंने देखा पाज बज़े तो मुझे कल रात को एक मेल आया है MDA डिया से और उन्हों ने इस मेल में कहा है कि आपका मेडिकल 19-21 दिसंबर में 8-11 एम में होगा लेकिन दोस्तों एक प्रॉब्लेम यहां पे यह है डॉकुमेंट वरिपकेशन टाइम उन्हें बताया है 11 to 1 p.m. 11 a.m. to 1 p.m. and to 30 p.m. to 4 30 p.m. on any date मिलम 19 20 21 सो मेडिकल का टाइम 8 to 11 a.m. ही क्यों है मतलब तीन घंटे यह लेकिन हमारा तो इंपरेन्ट क्या है हमारा सबस्क्राइब डॉकमेंट वेरेपेशन ब्रांच आरू में जाना हो गाँवगा वा की विजिट करना होगा है यह लेतिकल आपड़ेब करना पड़ सकता है आपको एक दिन मेडीकल करूप Durch guess 2.14 1 a.m. में एक दिन आपको आरो में जाके डीवी करना होगा और दूसरी दिन एट टेलेवन एम मेडिकल सेंटर में जाके मेडिकल करना पड़े लेकिन शायद इसकी पॉस्विलिटी बहुत कम है आप डीवी के डीवी में जब जाओगे आपका वहापे डॉक्मेंट वेरिफाय होने क के बाद वो आपको सिर्या डारेक्ली मेडिकल सेंटर भेज जेंगे वह सिर्फ बताने के लिए था शायद उन्होंने मेल में कि आप सब से पहले प्रेजेंट हो जाएगा इसलिए उन्होंने एट टू इलिए बताया होगा सो गाईज हमारा आज का जो मतलब आज का जो सेश सिर्फ ऐसे चीज़े ही बताऊंगा जो आपको बरने में दिक्कत आ सकती है इसलिए बाकी की चीज़े मत पुझना उसके एकॉर्डिंग में आपको वह भी बता दूँगा कि यह मुझे मत पुझना वह मुझे मत पुझना क्योंकि मैंने क्लियर कर दिया है तो लेट्स बात बताता दोस्तों इन एक फॉर्म में पुझाए कि आपकी स्पोस्ट के लिए अपलाए करो तो यहां पर असिस्टन लिख देना सिर्फ असिस्टन ये तो हसने अली बाती थोड़ी सैलरी एक्सपेक्टेड वह सैलरी तो में एक लाग वेक्सपेक करूंगा सो यह कैसा भ जैसे जोईनिंग न लेट हो जाए इसलिए में इस सिर्फ उनले 10 डेस प्रायर टी जोईनिंग खाया सेकंड पर जब आते है तो यह सब आपको फिल करना आप सब्सक्राइब को पता है इसमें कोई बात नहीं है आसे यहां पे कैटेगरी में आपको जो कोई से कैटेगरी ब कि लिए पिजंगल को नहीं हो सकते है तो जो कुछ बहुत मुझे मुझे से मीशने करना होगा तो उसके बाद हाप को यहां पर देऊ है कि और यू शेडू का ससे स्ट अबीजी यहाँ पे कैना येस एंब्राइट मी एस आप ओडी सी एस येस टी तो डो मिसल का मतलब होता है कि आप कोई से स्टेट से बिलॉग करता है आप यहाँ पेड़ो मसल नमबर नहीं डालना है तो मिसाल इडी तो मिसल मतलब आपका हास्यों मिसल नमबर रहता है तो आपको नमबर डालना पड़ता है तो आपको डालना है डिट आप इस डियो की साइन होती है उसी के बाजू में डेट होती है 16 नममबर उसी के उपर डिपरस जो नमबर दिया होता है जो हाथ से लिखा होता है या प्रिंटिन भी होता है सो आपको लिखना है सो इसके बात ड्रसी आतरुटरुती मतलब वात थे इस लिखना है है तेस ही मॉपेर लाफिस है ड üzer यहां पीजी यह मकिए मैं ससी के सामने कुछ लिखोंगा नहीं जो कुछ भी लिखोंगा जो ग्राजीशन है उस में इंजिन के करोंगा और पॉट्प्छर ग्रेशन में नहीं पास किया हो लिखोंगा कॉन से मेडियम आप इंस्रक्शन है वह भी लिखोंगा तो इसके बाद इन परमेशन के आपको कभी स्कॉलर्शिप मिली है तो यहाप यहाप मेंशन कर दिजिए जिनको मिला है आप पेस्डी करते है तो उसके बार में परमेशन आपे दिजिएगा है वो पास एक्जाने ने हिंदी में एक्जम पास किया है है ओभ आपने कोई जिए कैसे हाओ हुआ हिनदी परिक्ष्षा उत तरह हं दो स्टेया छंडी परीक्ष्षा जोल कर दो कि सब्सक्न कrendre दो सुनग और तो जानो दो में Universalist मर्मेशन नहीं सो इसके बाद हाइस कुल इस्टो क्रीकूल एक्टिविटेट मैं आपने क्या गया था कुन से ओपेशी हिल्ड कहा था मतलब तो में आप याप यह स्पोर्ट्स और राक बारे में तो मैंनाया नहीं नहीं है किया सो छोड़्स में स्पोर्समेशन किये यहाफ ही भी नहीं है क्या आप स्कूल में वेर मिटियर स्कॉली एक्षाइब एक फैमिली फ्रम माइफ है मिली तो यहाप एक्स इन वाट इस पेंडिंग मने अइटम और देन एडिकेशन कितना परसेंट सो मैंने आप परसेंट में इसिंगे रिजादा ने में इसिंग जैन बिल्ग तर्टी परसे अचैनल तर्टी इन रहा थानी तो यहाँ पर जिनके पास शॉर्टन रोट टाइपिं का एक्सपेरियंस और यहाँ पे मेंसिं कर दे तो उनका स्पीड को भी टाइप रडिंग ओंव इमेंसिंगर इस और जो प्रिडियो मेंसिं करें अभी यह जो मीनिंग अना यह मुझे नहीं पता जिनको पता है शॉर्ट रेंडेंगो सब्सक्राइब को पता होगा जो टाइप रेटेंग उनको उनका अटमेडिली पता होगा यहाँ पे विशेश योग्यता एनी मतलब कोई होता है न इसके आगे अस्टेन और भी नो शायल वही होगी विशेश अगता तो इस इसके बाद जिनकी शादियों उनको पत्नी का नाम उनका दिया है लेकिन नीचे बोला है कि सर्विस पेश करता है तो उनको नीचे पता देना होगा जिनका वो प्रोफेशनल एड्रेस होगा वो देना होगा क्या उनके पत्नी का नाम देना होगा पंत्नी और पति का नाम मतलब लेडिस होगी तो पति का नाम इंजेंट्स होगे तो उनको पत्नी का नाम जना होगा यहापे उनका मंतली इंकम देना होगा उनका एजूगेश पर मंदा में रखना हिजन इस को जो शादी सुधा उनके बच्चे हो तो उनके साथ रहती है तो उनके से बार में जान करें देनी है वह सबसे सबसे इंपोर्टन अब यह आता ही परस्नल रेफरेंसेस यहाँ पर आपको तीन लोग का ऐसा नाम देना है जो आपके रिलेटिव ना हो और एनैसेल के फॉर्मर एंप्लोईज ना हो उनका रेफरेंस आपको देना है उनका एड्रेस देना है जो आपको पहिचानते हो किसी को भी गली के महल के किसी भी राम शाम को उठा मत लेना जो आपको पहिचानता हो जो आपका यदि कंपणी ने उनको कॉन्टेक्ट किया और आपके बारे में इंपरमेशन बता सके ऐसे आदमी का लिखाओ यहाँ पर मुझे मत पूश्चना की भई में तो मेरा यहाँ पर इसक नमबर पूचा है मोबल नमबर नहीं चोटी जोड़ी मिस्टेक्स मत करना एंप्लाइमेंट रेपरेंस एदी जिन उने इंप्लाइमेंट में कभी किया है मतलब एक्सपिरेंस हो तो यहाँ पे सब कुछ फिल कर देना उनने उनने उसके बाद यह सबसे इंपर्टन है किया डू एंपन्त इन आप नहीं है तो यहाँ पे यह सुकता है यहाँ पर मिन आप रेंट किया है सो एक सबसे इंपर अभी सब्सेंरी टिट सेट सो रियलिस्टीट का मतलब किया होता है कि लैंड और ऐसी लैंड इसी एपर कोई प्रापर टीबिल्ट की गयी हो मतलब कोई bangla आ में आपके पास आपके नाम पर खेती है सिब खेती है तो रियल स्टेट में नहीं आती है और मुझे कमेंड बाक्स में प्लीज ऐसा मत पुझेगा कि मेरे पास तो जैमिन लेकिन हम करते नहीं है किसी को भाड़े पर दिये है ऐसा वेसा जो कुछ भी है रियलिस्टेट के बारे में आपको इन परमेशन देखना है उसकी डेपिनेशन नेट पर देख लो और हाया ना में बोल दो यदि हाँ है तो उसकी क्या कीमत है और कुंसे टाउन में लोकेड़ेट है उसकी सब को एक्स पास ड्यू इप्सो प्लीज ड्यू आपके उपर बुद काल में कोई करजा है तो उसके रिगार्डिंग आपको यहाँ पर इन परमेशन देना है लेकिन भाई एक बात मेरे लिए यहाँ पर प्रॉल्लेमेटिक हो रहे है कि बहुत किसान को तो हर सल करजा होता है तो कुन से दूस्ट दूसरे से तुसरे साल टो निल करदे तो पिछले 10-15 साल आपको भी आपको रहने से बात करें तो आभी फिलाल में यहाँ पे कुछ लिखोंगा ने और लिखोंगा रोट थ्री लाग फौर लाग जो कुछ भी होगा वहाँ पास ड्यू दूज होगा ऐसा कुछ के बारे में क्लियर नहीं तो में अभी तक लिखा नहीं है वहां जाके हम पूछ लेंगे जो कुछ विएगा इन मुष्ट प्रभाइबली अभी वो कर जाए दिन नील है तो मैं आप डैसी कर दोंगा और डूयो एने सोर्स आप इंकम सो ये सोर नो आपने कुछ सब बीमा करव प्रफिल करके तो लाइप इंसुरेंस और एक्सेडेंटल इंसुरेंस है तो मैंने दो अप्रके तो मैंने दोन जोगे यहां पे कर दिया है तो हमारे कंपनी के पहले नियुजित थे नो आएम नौट आप वाजन्ट वेर वह इन वाट कैपसिटी तो इधी आप होगे तो य ने सेल में हो तो उनके रिल्डेट वहाँ पे इस परमेशन देना है यह दि किसी के पहिचन वाला कोई भी वहाँ पे नहीं है तो कोई इस्चुन फोड़ दीजिएगा तो मेरे दो पहिचन वाल तो यहाप मैंने डाइज डाश कर दिया है कोई डिरेक्टर भी मेरे पहिचन वाला नहीं यह तो साथ एक लास्तर लेवल पे भी नहीं एक लास पर लेवल पर नहीं उनको वह सब भरनाय डिटल से इनको परिचन वाल पर यह ने सेल में और रड़ी है तो यहाप यह पर इंटरू टेस्ट एरलियर किया है तो यह सोरनो की जिएगा आपके अगेंस कोई क प्राविडेंट फर्ण पी एफ नंबर फैमिली पेंजन स्किम सब के बारे में इन परमेशन देना है जो कुछ भी नंबर यहाप दिया है पिन पीएस का नंबर जिनके पास अल्रेडी अकाउंट है क्या है जब आप जाओगे तो आपका भी एक अकाउंट वहापे जिन-का ने खलंको दोमी छेयर जlez जानके गिए पिष्यस की अब करेंडे को कुल्स निक रसिए फोर में तो के लिए ऊट है तो है चीटिवारा ठीक समस्क हम और इस लिए नहीं अपने जोड है वह आप दोいうこと करने लों से जोनने फोली देर बद देखेंगे इसके बद़ कौन से स्थान पे कौन से दिनांग पे यहां पर आपका सिग्नेचर करना है और इसके निचे एक सबसे इंपोर्टेंट यहां पर हमें कुछ भी नहीं की फिल करना है यह ओपीश यूज के लिए वह फिल करते रहेंगे सो लेट समुवान टुद जो डॉकुमेंट का जो दिया है उसके बारे में बात करेंगे सो देखेगा दोस्तों यहां पर सब कुछ बताया कि क्या लगने वाले सबसे पहले वाले इसके पहले आएगा जी से उन्टिन फॉर्म उसके बाद वैलेड शिस्टिम जन्रेट प्रिंट और मॉन अप्लिकेशन फॉर्म सो स्टेंडर टेंट और ट्वेल का उन्होंने टेंट का तभी देना जब आपके पास बरती शूप बर सर्टिपिट नहीं हो एधी बर सर्टिकेट है तो टेंथ का और ट्वेल का दोनों ने इस बर मेंशन किया नहीं लेकिन आप लेके जाओ वहां पे दो सेट में उसके बाद कॉपी जब और मार्क शिट्स अब ग्राजिएशन एक्वेलेंट अलांग विट प्रोइजिट फाइनल से विट नहीं है वह प्रोइजिन लेके जाएगा जिनके पास फैनल फ इसका सर्टिपिक आपको लगेगा फोटो एडेंटेटिव फूप एक कुण सा भी लगेंगा जो पहले आपने दिया और उसके अलावा पैन को और आधरकाट दो जुरूरत दो इंपोरेंट डॉकमेंट से मतलब फोटो आधरकाट के अलावा होना चाहिए मतलब ड्राइव आधा देखिए यहां पर दिया है यूर अपॉंट्मन फोर प्री एंप्लोयमेंट हेल्थ चेक अप हैज में शेडूल बित्विन दो नाइंटीन तो ट्वेंटी फोस्ट डिसेंबर टाइमिंग और बी एट एम एंट एम एंट एलेवन एम एंट एम एंट एलेवन एम स्री डाइगनोस्टिक प्राइवेट एल्टीडी प्लॉट नंबर देश देश दिया है तो उनका मेल मुझे अभी सुबह आया है तो यहां पर टाइमिंग नाइन एट टू इलेवन एम एम दिया है तो यह जिस आपको आलेट करने के लिए है वह ऐसा कुछ नहीं इसके बाद भ कर दी है सो आयोग कि अब मेडिकल के लिए आप तयार हो सो थैंक्यू गाइस फर वाचिंग दिस एंड हैवनेस दे हैवल लेड़ टेलेग्राम गुरूप जो आपको मैंने बताया है टेलेग्राम गुरूप में आप प्लीज जोईन कर लिए बाद में लिव कर दीजेगा को आगी आगे भी मुझे कुछ ऐसे पीडिएफ शेर करने होगी तो में उस ग्रूप में और उस चैनल में दोनों चैनल और गूरूप का नाम बैंकर्स कट्टाई है कई पर भी ओपिशेल है कई पर 24 वाइसे होने दोनों की लिंक मेंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दू उस लिंक पे आप जा के वो ग्रूप और चैनल जोइन कर सकते हैं तो थैंक यू गाइस पर वाचिं लिए और आप ब्राइट फूचर है गुडबाई